नमस्कार दोस्तूं प्रतिस्थापन्द वारा समाकलान से सम्मंधी सवाल को हल करेंगे इसमें ये सूत्र है ये सब पुस्तक में दिया गया है फिर भी इंटिग्रल 10x dx is equal to log 6x plus c और दुसरा समाकलान कोट x dx बरावर log sin x plus c तिसरा समाकलान कोट x dx बरावर log 10x by 2 प्लस c और समाकलान सेक x dx बरावर log सेक x plus 10x प्लस c कर देजिगा c को अथवा log 10 5 बटे 4 धन x बटे 2 कोश्तक इस तरह से दोस्तों ये सब सूत्र जो है पुस्तक में दिया गया है इसको देख सकते हैं और आवकलान और समाकलान से समद्धित पिछला वीडियो भी देख लिजिएगा तब असानी से समझ में आएगा आएए पहला सवाल हल करते हैं हम पहला सवाल हल करेंगे ये देख लिजिए पहला सवाल है 1-2x whole का पावर 4dx है यहाँ पर मानना माना जाता है हल सवाल हल करने के लिए यहाँ मानते हैं माना माना इसका 1-2x बराबर t इस तरह से इसको हल करने के लिए 1-2x बराबर t मान लेते हैं और इसका प्रतिस्थापन करेंगे प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन है और इसका आब आवकुलन कर लिए आवकुलन का सवाल पिछला वीडियो में बताया गया है तो इसका तो 0 हो जाएगा और इस 2x का 2 dx बराबर dt dt और आगे हो जाएगा इसका हल dx का मान निकाली है dx बराबर dt by 2 हो जाएगा यह दो जो है नीचे आजाएगा बहुत ही इजी है और इसके बाद समाकलन समाकलन यह प्रसं को प्रसं से यह देख लेजिए इसके जगा हमें t माने हैं तो t का पावर फोर t का पावर फोर गुरित कर दीजिए dx कमान कितना निकला है dt by 2 dt by 2 निकला है अब इसका अगला हल हो जाएगा यह dt by 2 है तो 1 बटे 2 को बाहर कर देते हैं हम लोग 1 बटे 2 समाकलन t का पावर फोर dt इस तरह से अब इसका समाकलन किजिए t का पावर फोर का समाकलन हो जाएगा समाकलन का सूत्र x घात n पलस 1 बटे n पलस 1 से किजिएगा पिछले वीडियो में देख करके यह तो पुष्टक में देख करके उसी सूत्र से इसका समाकलन निकालेंगे इसका समाकलन निकालन पर हो जाता है यहां से बराबर 1 बटे 2 यह वाला 1 बटे 2 अब इसका हो जाएगा t घात 5 n पलस 1 है न और नीचे जो है नीचे भी n पलस 1 है नीचे भी 5 हो जाएगा इस तरह से अब इसको जो है 2 पंचे 10 हो जाएगा 1 बटे 10 1 बटे 10 t घात 5 अब t कमान रख दीजे अगला हल हो जाएगा 1 बाइ 10 t कमान हम लोग 1-2x माने हैं तो 1- 2x का पावर 5 यह जो है इस तरह से जो है असानी से हल कर सकते हैं और नेफ्ट सवाल अगला सवाल देख लेते हैं दूसरा चार धन 5x क्यूब dx यानिकि पावर 3 है इसको भी उसी तरह मान लिजे माना 4 पलास 5x 2 अब इसका आउकलन कर लिजे हाँ पर लिख देता हूं आउकलन आउकलन हाँकलन करेंगे तो इसका 0 हो जाएगा 5 dx इस 5 को लिए dx बराबर dt आगे हो जाएगे dx कमान निकालना है dx is equal to dt by 5 यह 5 निचे आगया बहुत ही असानी से भी हल होगा अब अब आगे समा कलान इस परसन को यहाँ पर t t क्यूब और dx कमान dt by 5 निकलना है नेक्स्ट अगला हल हो जाएगा एक बटे 5 बाहर ले ले जे एक बटे 5 बाहर ले ले जे फिर समा कलन अब क्यूब dt अब इसका हल हो जाएगा अब बराबर एक बटे 5 t फोर समा कलन कर ले जे गए हाँ t q का t घात 3 का t फोर बटे 4 अब नेक्स्ट अगला हो जाएगा अगला हल एक बटे 5 एक बटे 5 नहीं इसको डारेक्ट मल्टिपल कर दिजे चाब 5 से 20 यहाँ पर टोंटी कर दिजे 20 20 और t का पावर फोर बराबर हो जाएगा एक बटे 20 और t कमान रख दिजे t कमान 4 पलस 5 5 गात 4 हो जाएगा इस तरह से असानी से हल कर सकते हैं दोस्तों अगला सवाल है अगला सवाल है तीसरा सवाल है पावर 1 बाई 2 dx इसका जो हंडा रूट का हाप हो जाता है हाप इस तरह से लिख सकते हैं अब अगला माना यहाँ भी माना कर दिजे इसकेल टी अब इसका आउकलान इसका जीरो हो जाएगा तो dx इसकेल टी इसकेल टी इसकेल टी इसकेल टी अब इधर कर देते हैं dx इसकेल टी अब इस परसन से 1 by dx इसकेल टी हाप टी हाप टी हाप हो गया और dx के जगा डी टी इस तरह से आगे यह देख लेजे यहां जो है यह हाप जो है उपर जाएगा तो हो जाएगा समा कलन यहां भी समा कलन है समा कलन टी माइनस वान बाई टू हो गया है माइनस हो जाता है उपर जाता है तो डी टी इस तरह से बहुत असानी से हल होगा और आगे हो जाएगा यह इधर कर देखते हैं हल अगला हल हो जाएगा भराबर टी हाफ हल करेंगे तो यहां 1 by 2 हो जाएगा समा कलन इसका कर देंगे तो पिछला समा कलन करेंगे तो इस तरह से होगा बराबर यह 2 T हो जाएगा 2T 1 by 2 इसका पावर अब बराबर T कमान रख दिजिए T कमान 1 पलस X हाप अब आगे इस तरह से लिख सकते हैं बराबर हो जाएगा 2 इसका हाप का अंडर रूट हो दा 2 अंडर रूट 1 पलस X ये जो है इन स्वार है दोस्तों इस तरह से इजी तरीका से हल कर सकते हैं अब अगला सवाल देखते हैं चाउथा सवाल चाउथा सवाल है D X बाई 2 पलस 3 X इसमें भी इसको मान लिजे माना 2 पलस 3 X इसके अब समाकलान कर देजिए इसका 0 हो जाएगा 3 D X ये जो X लगा है इसका समाकलान नहीं दोस्तों आउकलान इसका आउकलान कर लिजे आउकलान सोरी आउकलान करना है इसका आउकलान 3 D X इसके इसके लटू D T अब बराबर हो जाएगा D T by 2 बटे T ये बड़ा समाकलान बना देते हैं समाकलान कर चीन ये इस तरह से अब इसका अगला हो जाएगा एक बटे तीन को पाहार ले लेते हैं एक बटे ये थिरी है दोस्तों ये थिरी है एक बटे तीन ये देख लिजिए समाकलान वन बाई टी बचाए यहाँ पर वन बाई टी और डी टी डी टी इस तरह से अब आगे हो जाएगा वन बाई टी थ्री एक बटे टी का मान होता है एक बटे टी एक बटे टी बराबर होता है लोग टी होता है एक बटे टी का मान लोग टी होता है तो हमें यहाँ पर लोग ती रख दिजे और ती कमान रख दिजे ती कमान हम क्या माने है एक बटे तीन लोग वन है ती कमान टू पलस थ्री एक्स टू पलस थ्री एक्स टू पलस थ्री एक्स पलस c कर दिजेगा सभी जहां लगना है वहां पार मैं छोट दिया था इस तरह वन पान थ्री लोग टू पलस थ्री एक्स पलस сी होगा यह टी कमान है तो इस तरह से आसानी से परतिस्थापंद्वारास समाकलन हल कर सकते हैं हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा धन्यवाद